nifty और bank nifty में आ गई है गिरावट। दोस्तों, क्या ये संकेत हैं रिवर्सल के? क्या मार्केट यहाँ से रिवर्स कर जाएगा? क्या nifty bank nifty में यहाँ से क्रैश आ जाएगा? दोस्तों, अगर आप सभी के मन में ये ढेर सारे कंफ्यूजन हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको ये सारे कंफ्यूजन का सॉल्यूशन देने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रभात कुमार, स्वागत करता हूँ Prabhat Trading Service में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको कल के nifty bank nifty के एक्सपायरी का एक बढ़िया कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन भी देने वाला हूँ कि आप कौन से लेवल के ऊपर कॉल ऑप्शन, कौन से लेवल के नीचे पुट ऑप्शन लेके चल सकते हैं। यानी कल की मैं आपको nifty bank nifty की इन डेप्थ एक्सपायरी व्यू भी देने वाला हूं कि कल nifty bank nifty कहां एक्सपायरी कर सकता है, और कल मैं टेलीग्राम पे आपको हीरो टू जीरो ट्रेड भी देने वाला हूं, जिस प्रकार से मैं हर बार देते आया हूं। इसी के साथ तीन stock हम लेंगे, हम समझेंगे, analysis करेंगे उसका। पहला stock का नाम है मैरिको, दूसरा stock का नाम है, दूसरा stock का क्या नाम है दोस्तों, दूसरा stock का नाम है हमारा ग्रासिम, और तीसरा stock जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो का लाइक हम रखते हैं 2500 लाइक। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आइए हम पहले समझते हैं कि कल के डेट में यानी सेवनटीन्थ ऑफ जून के डेट में nifty क्या कर सकता है। देखिए ये nifty का चार्ट है, राइट। देखो nifty बाय साइड में हमारा स्टॉप लॉस आज ट्रिगर कर चुका है, लेकिन सेलिंग साइड में हमने क्या बताया था, 820 के नीचे निकलता है तो आप सेल कर सकते हो, और आज हमको लो देखने को मिला 15,750 के आसपास का। अब सुनो, बहुत ही क्रिटिकल, बहुत ही कंसोलिडेशन जोन पे है मार्केट, बहुत ही कंफ्यूजिंग जोन पे है। अब आपको क्या एक सपोर्ट लाइन बनते हुए दिख रही है? मेरे को देखो बनते हुए दिख रखी है, ये वाली एसएल क्या रहेगा और ये बार बार, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा, ऊपर गया, ऊपर गया, हर बार ऊपर जा रहा है।
इधर वाली और फिफ्टीन थाउजेंड सेवन थर्टी का।
Now it is, just listen my words carefully guys. अब सुनिए, अब क्या ये आपको रेजिस्टेंस बनते हुए दिख रखा है, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस लेगा। अब कल के डेट में अगर आपको फ्रेश बाय करना भी है तो सोचिएगा आप फ्रेश बाय करने के लिए 15,800 के ऊपर, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ क्लियर कट, क्योंकि जैसे सस्टेन करेगा तभी आपको बाय करना है। अगर 5 से 10 मिनट का कोई कैंडल क्लोज होता है तो ठीक है, तो बाय अबव 15,800 के ऊपर जो आपका स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 15,770 का। टारगेट वन क्या रहेगा 15,860 का, सेकंड टारगेट वुड बी 15,900 का। इस केस में आप बाय कर सकते हैं ऑप्शंस में, आप ऑप्शंस में बाय करके चल सकते हैं 15,800 का कॉल ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं। इस कॉल ऑप्शन में आप जरूर ध्यान रखिएगा, आपका पैसा अच्छा खासा ये, अ, क्या कहते हैं बना सकता है, जैसे ही अगर ये ध्यान रखना, अगर ये लेवल सस्टेन करता है तो।
ध्यान रखना कि निफ्टी स्लो चलता है as compare to bank Nifty. तो मैंने आपको रणनीति बता दी कि कल के डेट में आपको बाय साइड कब कर, बाय साइड कब रहना है, ठीक है, जब जब 15,800 का जब लेवल क्रॉस कर जाए तो, क्योंकि देखो ये ये कंटिन्यूएशन पैटर्न है, देखो कंटिन्यूएशन पैटर्न है, और जैसे ये तोड़ेगा ना, मैं आपको बता दूं तगड़ी मोमेंटम देखने वाली हमको देखने को मिलेगी ऊपर साइड। अब सुनिए, आपको सेल, हमको सेल कब करके चलना है। देखो मेरे को मार्केट से लड़ना नहीं है, दिक्कत लोग उन्हीं के साथ होती है, लोग लड़ते रहते हैं बीच में, नहीं मेरे को लगता है मार्केट इधर जाना चाहिए। अरे आपके लगने से मेरे लगने से क्या होता है मार्केट में? नहीं, we have to follow the market. पहले मार्केट को चलने दो तो उसको, तब उसके पीछे पीछे चलो आप, राइट। तो कल के डेट में हमको सेल करके चलना है मार्केट को, जब हमारा मार्केट किसके नीचे जाएगा, ये सपोर्ट के नीचे। आप यहाँ पे क्लिक कर देख सकते हैं, ये सपोर्ट आपको दिख रखा है, ठीक है। तो ये आपका सपोर्ट है कितना, 15,730 का, ठीक है, ये आपका सपोर्ट, ठीक है। तो कल के डेट में हमको सेल बिलो करके चलना है 15,740 का। ये आप फ्रेश भी लिख सकते हैं, फ्रेश सेलिंग आ जाएगी जब ये लेवल टूटेगा तो, ठीक है। एसएल क्या रहेगा 15,770 का, टारगेट वन क्या होगा 15,660 का, सेकंड टारगेट वुड बी 15,620 का। ये होगा दो टारगेट निफ्टी में। अच्छा, सेवन सेवन थर्टी का लेवल या सेवन फोर्टी का लेवल टूटने के बाद ना आप एक काम और कर सकते हैं, ठीक है, यानी ये जैसे लेवल, जैसे ये लेवल टूटेगा आप एक काम और कर सकते हैं, आप 15,750 का आप ऑप्शंस में आप पीई बाय करके चल सकते हैं, आपको बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। अगर ये टूटा ना तो मैं आपको बता दूं 100 से सवा सौ पॉइंट की हमें रैली फ्लो फ्लो में देखने को मिलेगी निफ्टी में। तो ये रणनीति को ध्यान रखिएगा निफ्टी में। सब कुछ डिपेंड है इन्हीं जोन पे। अगर ये जोन कट गया ऊपर तो बाय साइड आ जाएगा, फिर से 900 के आसपास चला जाएगा, 15,900 के आसपास निफ्टी। अगर ये नीचे चला गया तो नीचे चल, अगर ये नीचे टूट गया तो नीचे भाग जाएगा निफ्टी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देखो अभी यूजुअली होता है, ठीक है, कल हमारा वीकली एक्सपायरी है, ठीक है, <laughs> तो वीकली एक्सपायरी के एक दिन पहले वोलेटिलिटी हमें देखने को मिलती है। अब देखो, अब यहाँ पे वीकली एक्सपायरी में मेरे को क्या मतलब अंदर से क्या फीलिंग आ रही है कि देखो कल बड़ी मोमेंटम हमको ऊपर साइड या तो नीचे साइड, दोनों साइड कहीं ना कहीं देखने को मिलेगी। अगर मान लो, अगर हम बात करें कि कल निफ्टी की एक्सपायरी कहाँ हो सकती है, देखो अगर एट, अगर 15,800 का लेवल टूटता है तो 15,900 टू 15,800 के बीच में एक्सपायरी देखने को मिलेगी, अपर साइड की बात कर रहा हूं। अगर 15,740 का लेवल टूटता है ना तो 15,600 और 15,750 के आसपास के बीच की एक्सपायरी हमें देखने को मिलेगी जरूर निफ्टी में। ये रणनीति है कल के लिए। देखो मैं अनुभव अप, अपने अनुभव से बता रहा हूँ, मार्केट ना ऑलरेडी एक्सपायरी के दिन, एक्सपायरी के देखो दो दिन पहले तीन दिन पहले एक रेंज बनाना स्टार्ट कर दिया था। नाउ कल हो सकता है कल 12-1 बजे तक ये मोमेंटम फटेगा, <laughs> ठीक है। हो सकता है मार्केट खुलते टाइम, मार्केट मॉर्निंग में जब खुले तो थोड़ा रेंज बनाए, it will create the range. बाद में 1 से 1.5 बजे के आसपास बूम ऊपर बूम नीचे, ब्लास्ट होने वाला है दोनों साइड। तो रेडी रही तो रेडी रहिएगा आप लोग <laughs> कल के लिए। जानते हैं bank nifty का व्यू दोस्तों, देखो bank nifty ने भी हमारा स्टॉप लॉस ट्रिगर किया। अच्छा, bank nifty ने दोनों साइड, ठीक है, हाँ मैंने पैंतीस हज़ार के नीचे सेलिंग बोला था, लेकिन पैंतीस हज़ार के नीचे उतना गया ही नहीं, ठीक है, बड़ा कंफ्यूजिंग था, सबके एसएल ट्रिगर किए bank nifty ने। बट देखो अब हम अब हमारे पास एक फ्रेश लेवल है कल के लिए, फ्रेश सेलिंग, सेलिंग करनी है चौंतीस हज़ार नौ सौ बीस तीस के नीचे, ठीक है। लेकिन हम पहले बाइंग साइड का समझते हैं। देखो पहली बात, bank nifty ने तो देखो, अ, पैंतीस हज़ार ये वाला लेवल पैंतीस हज़ार नौ सौ, अ, नौ सौ का लेवल तो देखो तोड़ ही दिया है, ठीक है, यानी ऊपर साइड में, ऑलराइट, यानी ये रेजिस्टेंस जो था, ये रेजिस्टेंस का तो देखो लेवल तोड़ ही दिया, लेकिन रेजिस्टेंस का लेवल तोड़ने के बाद ये रेंज बना रहा है। ये रेंज अच्छी चीज़ है, अगर कोई भी रेजिस्टेंस तोड़ने के बाद एक रेंज बना रहा है, that is <laughs> it is too good, right. तो कल के डेट में तो क्या आपको एक रेजिस्टेंस दिख रहा है बनते हुए अगेन से, ये देखो पहला रेजिस्टेंस, दूसरा, और ये कल तीसरा हो जाएगा। अब कब कल के डेट में अगर हमारा bank nifty पैंतीस हज़ार पचास के ऊपर निकलता है, ठीक है, कल हमारा bank nifty, ये रेजिस्टेंस आपको दिख रहा है ना, अगर हमारा bank nifty कल पैंतीस हज़ार पचास के ऊपर निकलता है तो बाय करके चलेंगे, ठीक है। तो बाय अबव thirty five thousand fifty के ऊपर एसएल क्या रहेगा, thirty four thousand nine hundred T का एसएल रहेगा, टारगेट वन क्या रहेगा thirty five thousand two hundred का, थर्टी एंड सेकंड टारगेट रहेगा thirty five thousand three hundred fifty का। ये दो टारगेट रहेगा bank nifty में। एंड you know what, बात यह है जैसे ही पैंतीस हज़ार पचास का लेवल, अ, क्या कहते हैं, पैंतीस हज़ार पचास का लेवल तोड़ता है ना, आप एक काम कर सकते हैं, आप I T M thirty five thousand का आप कॉल ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। जैसे ही बाय करेंगे, ये पावर रखता है कल ये हीरो टू जीरो बनने का, ठीक है। इस कॉल ऑप्शन पे आप ध्यान रखिएगा। कल मैं आपको nifty bank nifty का ऑप्शन ट्रेड देने वाला हूँ। आज मैंने जानबूझ के नहीं दिया because market मेरे को ठीक लग रहा नहीं था, <laughs> ठीक है। सो इस कॉल ऑप्शन पे कल ध्यान रखना। ओके, हम जान चुके हैं बाइंग साइड, यानी अगर ये सिंपल सा देखो लॉजिक क्या है, रेंज टूटा है, रेंज बनाया है, अब जैसे सस्टेन करेगा फाड़ देगा ऊपर साइड, ठीक है, ब्रेकआउट दे देगा ऊपर साइड। अगर हम बात करें नीचे साइड, हमको सेल कब करके चलना है। देखो क्लियर कट आपको यहाँ पे एक सपोर्ट बनते हुए दिख रखा है, पहला, दूसरा, ठीक है, चौंतीस हज़ार कितना, thirty four thousand nine hundred twenty या थर्टी का, ठीक है, ये चीज़ें हैं। तो आपको सेल बिलो करके चलना है इसके नीचे। एसएल क्या रहेगा, एसएल रहेगा आपका थर्टी फाइव थाउजेंड का। टारगेट वन क्या रहेगा दोस्तों, आपका टारगेट वन रहेगा thirty four thousand seven hundred fifty का, टारगेट सेकंड रहेगा thirty four thousand six hundred fifty का। ये दो टारगेट रहेगा। Thirty four thousand nine twenty के लेवल टूट तोड़ते ही आप एक काम कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा थोड़ा रिस्की वाले ट्रेडर हैं तो आप I T M में पैंतीस हज़ार का पुट ऑप्शन भी बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। मोमेंटम बढ़िया देखने को मिल जाएगा, डबल हो सकता है, ध्यान रखना। अगर तेजी से bank nifty नीचे आना, फटाक से बहुत तगड़ा मोमेंट देखने को मिल सकता है। और अदरवाइज थोड़ा सस्ता लेना चाहते हो तो काम करो, चौंतीस नौ सौ का पुट ऑप्शन पे ध्यान रखना, ये भी आपका बढ़िया चल सकता है। बस चौंतीस सौ नौ नौ सौ के तुरंत तुरंत नीचे आना चाहिए। <laughs> ठीक है, ये कल के डेट में रणनीति है bank nifty का। अब देखो bank nifty की एक्सपायरी कहाँ तक हो सकती है, कहाँ तक, कहाँ के बीच में हो सकती है। देखो अगर bank nifty पैंतीस हज़ार पचास के ऊपर तोड़ता है लेवल तो bank nifty की एक्सपायरी पैंतीस हज़ार चार सौ से पैंतीस हज़ार के बीच में होनी चाहिए। नीचे साइड अगर तोड़ता है पैंतीस हज़ार नौ सौ बीस का लेवल तो हमारी bank nifty की एक्सपायरी पैंतीस हज़ार छः सौ से लेकर पैंतीस हज़ार नौ सौ के बीच में होनी चाहिए, ध्यान रखना। ठीक है, ये रणनीति है। देखो बेसिकली ये भी कल क्या कर सकता है, ये भी हमारा क्या कर सकता है, मॉर्निंग में मॉर्निंग में फ्लैट खुलेगा, फिर एक रेंज बनाएगा, हो सकता है डेढ़ से दो बजे तक भयंकर मूवमेंट ऊपर साइड या तो नीचे साइड आए। देखो मार्केट को पता था, बड़े लोगों को पता था, देखो कि आ, क्या कहते हैं, मार्केट बहुत भाग चुका है, रेंज ब्रेकआउट दे चुका है, ब्रेकआउट देने के बाद लोगों को फंसाते हैं, ठीक है, लोगों ने एक्चुअल में, बड़े लोगों ने एक्चुअल में फंसा दिया। अब अगर अगर मार्केट लिटरली यहाँ से भागना होगा ना तो ये ब्रेकआउट दे के चला जाएगा ऊपर, ठीक है। और देखो एक्सपायरी के एक दिन पहले यूजुअली हमको एक रेंज बनते हुए दिखती है, ये बहुत बढ़िया क्या कहते हैं, बहुत बढ़िया चार्ट स्ट्रक्चर हमको बनते हुए दिख रखा है, बहुत बढ़िया हमको एक सेटअप बनते हुए दिख रखा है। इस सेटअप का ऊपर में तो बाय है, नीचे में तो सेल है। इससे बढ़िया सेटअप मेरे को लग रहा है कि आज से पहले नहीं बना था, ठीक है। अब हाँ देखो जहाँ भी ब्रेकआउट ब्रेकडाउन आता हमको बढ़िया मोमेंटम देखने को मिलेगा। इससे इस bank nifty से भी ज़्यादा बढ़िया सेटअप हमको निफ्टी में दिख रखा है। अब अब लेटेस्ट सी, अब देखते हैं कल क्या होता है, ठीक है। हम जान चुके हैं nifty bank nifty का भी। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लग रही है आपको ना, देखो इन डेप्थ आपको analysis बता रहा हूँ मैं, nifty bank nifty के एक्सपायरी का रेंज भी दे रहा हूँ कि कहाँ एक्सपायरी हो सकती है। तो अगर आपको अच्छी लग रही है, जेन्युइन एफर्ट लग रहा है, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। चलिए जान चुके हैं हम nifty bank nifty का भी, चले जानते हैं अपने stocks के बारे में। दोस्तों जो पहला stock है हमारा उसका नाम है मैरिको। अच्छा इसको बाय करके चलना है। अच्छा बाय क्यों करके चलना है, लेट मी शो यू. दोस्तों जैसा कि आपको मैंने कल बताया था, मैरिको को मैंने आपको आज के लिए बाइंग के लिए दिया था और आज ये एग्जीक्यूट हुआ नहीं, लेकिन मैंने इसका पीछा फिर फिर भी नहीं छोड़ा है। कल के लिए हमको फिर भी बाइंग के लिए देखना, देख के चलना है। कंटिन्यूएशन पैटर्न है अलॉन्ग विद दिस, ठीक है, रेंज का ब्रेकआउट दे चुका है। कल बड़ा मूवमेंट हमें देखने को मिला था, ठीक है। अब सुनिए, अब आज ना कैंडल स्टिक्स ने होल्ड किया है, ये फंसाया जा रहा है रिटेलर्स को, यानी जानबूझ के ऐसा बर्ताव किया जा रहा है कि इसमें मूवमेंट आएगा ही नहीं। लेकिन आपको एक चीज़ बताऊं मैं, <laughs> ये दे चुका है ब्रेकआउट। ब्रेकआउट कैसे दिया, लेट मी शो यू. तो यहाँ पे इसने क्लियर कट क्या दे दिया है, ब्रेकआउट दे दिया है इस वाले रेजिस्टेंस का, ठीक है। ये रेजिस्टेंस था बार बार बाय करके, अब आपको बाय करके चलना है, यानी कल के डेट में बाय बाय करके चलना हमको, जब तक हमारा मैरिको किसके ऊपर रहता है, पाँच सौ पाँच के ऊपर, ठीक है। तो बाय अबव 505, एसएल क्या रहेगा 502 का या 3 का कह लीजिए, ठीक है। टारगेट वन क्या रहेगा 510 का, टारगेट सेकंड क्या रहेगा 514 का। ये दो टारगेट रहेंगे मैरिको में। जानते हैं सेकंड stock, सेकंड stock का नाम है इन्फोसिस। इन्फोसिस को बाय करके चलना है। डेली के देखो चार्ट पे अगर मैं आपको चीज़ दिखाऊं, देखो डेली के चार्ट पे ब्रेकआउट दे चुका है, ठीक है। जानबूझ के फिर से यहाँ पे देखो होल्ड किया जा रहा है और आज एक कंटिन्यूएशन पैटर्न का ब्रेकआउट दे चुका है, ठीक है। वन मैं आपको 10 मिनट के चार्ट पर लेके चलता हूँ, लेट मी शो यू. देखो इसका ब्रेकआउट हो चुका है। ये काइंड ऑफ एक बॉक्स पैटर्न है, ठीक है। ब्रेकआउट इसका देखो, have a look, breakout ये <laughs> दे चुका है। नाउ जब तक हमारा इन्फोसिस जब तक 1477 के ऊपर रहेगा तब तक आपको बाय करके चलना है, ठीक है। तो बाय अबव 1477, स्टॉप लॉस क्या होगा 1472 का, टारगेट वन क्या होगा आपका, टारगेट वन होगा दोस्तों आपका 1493 का, सेकंड टारगेट होगा आपका 1500 का, ठीक है। ये है कल के लिए इन्फोसिस में ट्रेड। देखो काफ़ी सारे मेरे ट्रेड में ना वो ट्रेड एक्टिव हुआ नहीं होता, लेकिन लोग वहाँ पे ले लेते हैं, पता नहीं क्या लगता है लोगों को। मैं इसलिए कहता हूँ थोड़ा सीखो, आप टिप्स के पीछे मत भागो, मैं टिप्स नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए दोस्तों हम जानते हैं अब लास्ट stock, लास्ट stock जाने उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में अभी तक नहीं जुड़े हैं आप जाके जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम आपको लाइव मार्केट में ढेर सारे ट्रेड देते हैं। आज हमने दिया था आपको मिंडा इंडस्ट्री, शानदार धमाकेदार चला, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ज़्यादा इसने हमको रिटर्न दिया मिंडा इंडस्ट्री ने। और के ई आई उतना नहीं चला दोस्तों, के ई आई में एस एल हिट हुआ, ठीक है, <laughs> ओके। उसके बाद मैंने आपको क्या दिया था दोस्तों, उसके बाद हमने आपको दिया था क्रिसिल, तगड़ा मोमेंटम दिया। इसीलिए कहता हूं ये आपको बेनिफिट मिलता है हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ने का। हमने उसके बाद आपको दिया था केयर रेटिंग। दोस्तों केयर रेटिंग में हमने आपको बोला था कि बिल्कुल स्मॉल क्वांटिटी में आप ट्रेड लीजिएगा, 30% रिस्क लीजिएगा प्रॉफिट का, ठीक है, जो कि यहाँ पे एस एल, एस एल हिट हुआ। लेकिन आज का दिन बहुत शानदार रहा। केयर आज का दिन हमारा बनाया मिंडा इंडस्ट्री ने और क्रिसिल ने, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के ट्रेड, और मैं चाहूँगा अगर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेड चाहिए आप लोग जुड़ सकते हैं। और दोस्तों हमने फ्री ट्रेनिंग देना स्टार्ट कर दिया है, <laughs> ठीक है। हमने कल भी दिया था फ्री ट्रेनिंग लाइव आके, और आज भी दिया था। तो अगर आप भी जुड़ना चाहते हैं क्या करना पड़ेगा, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी आप एलिजिबल हो पाएंगे हमारी फ्री ट्रेनिंग के लिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, आपको फ्री ट्रेनिंग का लिंक पोस्ट कर देंगे हमारे टेलीग्राम चैनल में और यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आप इस मौके का फ़ायदा उठाइए। जा-, जानते हैं लास्ट stock, लास्ट stock है ग्रासिम, इसको सेल करके चलना है। देखो ब्रेकडाउन दे दिया है इस, ठीक है, इसका ये देखो ब्रेकडाउन दे दिया है। तो कल हमें क्या करके चलना है, सेल करके चलना है जब तक हमारा ग्रासिम 1475 के नीचे रहता है, ठीक है, 1475 के नीचे रहता है, ठीक है, सेल बिलो करके चलना है। एसएल क्या रहेगा, 1483 का एसएल रहेगा। टारगेट वन टारगेट टू मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। ये है हमारा कल के लिए तीन stock. आज हमारा जस्ट डायल बहुत शानदार चला था यूट्यूब का stock, बाकी दोनों ने बाकी दोनों दोस्तों एक्टिव हुए ही नहीं थे, इसीलिए उसमें ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ नहीं, ठीक है। दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। हमारी टीम आपके लिए हर दिन मेहनत कर रही है, उसके लिए एक लाइक शेयर तो बनता है जी, ठीक है। तो आप लोग लाइक शेयर करना ना भूलें, हमको सपोर्ट करना ना भूलें, ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार से कंटेंट देते रहें, इसी प्रकार से ट्रेड देते रहें, ठीक है, और आप सीखते रहें, समझते रहें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then नमस्कार, जय हिंद आप सभी को।